लोगों की जीवा को बच्चाने में एहल रिद्दा में भाने वाली संजीवनी एक्सप्रेस एक बच्चे की मौत का बारन दें जीहां आम्बेटकर अस्पतार के बाहर खड़ी संजीवनी एक्सप्रेस का दर्वाजा ना खुला दर्वाजा ना खुने से दम भुटने से बच्चे की मौथ हो गई इस डेड महीने के बच्चे को अपनी ऐसी हालत में देख परिजनों का रो रोकर बुरा हाल था तो वही प्रशासन ने इस पर कड़ी कारवाई करने की बार कही अब बात करते हैं धर्मांतरन को लेकर हो रही राशनीती की जीहां एक अध्बान में छपिल लेक के मतावे महराश्टी में करीब 30,000 लोगों को धर्ण परिवर्दत कर सिंधी से इसाइध धर्म में ले जाय गया था जिस पर 36 गर में भी ऐसी ही घटना होने की बात सामने आ रही है इस पर सिंधी साहित अकैडमी के चेर्मेंट अमिद जीवन ने कॉंग्रेस के उपर धर्मांतरन का आरोप लगा दिया है जर्ण परिवर्दत की जो बाते हैं वो पिछले दिनों सामना अखबार है जो महराष्ट से निकलता है वहां की कटिंग आप देखिए उन्होंने लिखा है कि करिकपरी 30,000 सिधी समाज के लोगों ने धर्मांतरन हुआ है और ये धर्मांतरन जो है मिशनेरियां करा रही है इसके अलाबा मतले जो है वहां कल्यार में उलास डगर में अने को मीटिंगें बुलाई गई है कि धर्मांतरन को कैसे रोकता जाए वहां के लोगों ने मुझे फोन किया है कि साब आप अपनी तरफ से कुछ पहल कीजिए विभिन मंदरों दर्बारों से भी कुछ मेसेज मिलेजे कि इस तरह के मतल़ गुलुतियों को रोकने के लिए आप क्या सयोग कर सकते हो तो मैंने भी यह सबसे कहा है कि जहां आप बुलाएंगे मैं आऊंगा और बिल्कुल हम इस चीज का करा विरोज करेंगे हमारी संस्कृति को मिटाने का यह कुछ चक्र चल रहा है हम दबरतस इसका विरोज करते हैं और जिस लेवल तक भी होगा हमारी सरकार से भी हम अगरा अपने सरकार की तरफ से भी कोशिश करेंगे कि ऐसे कुछ चक्रों को रोका जाए 36 गर और 36 गर से जुड़ी खबरों के ताजा अपडेट्स के लिए बने रहे अलाइट 24 के साथ